दुनिया में भारतिय बेडमिंटन को अलग पहचान दिलाने वाली देश की शीर्ष खिलाडी साइना नहवाल खेल मंत्राले के रवईये से बेहत निराश हैं लगातार दूसरी बार पद्म भूशन अवार्ड के लिए नजर अंदास किये जाने से साइना ने अपनी निराशा एक प्रेस कॉन्फरेंस कर जताई है इस प्रेस कॉन्फरेंस के जरिए खेल मंत्राले को भी आड़े हातों लिया है साथ ही बेडमिंटन में देश के लिए एक मात्र ओलंपिक पदक विजेता खिलाडी ने दबी जुबान से खेल मंत्राले पर आवार्ड के मामले में पक्षपात करने का आरोब भी लगाया है साइना को उमीद थी कि पिछली बार नियम का हवाला देकर खेल मंत्राले द्वारा अवार्ड देने से इंकार किये जाने के बाद उन्हें इस बार पन्मभूशन मिल जाएगा लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनका नाम प्रस्तावित नहीं किया गया तो वे निराश हो गई और यह फ्लिक स्विस थी फोरेंसे लिए ये नेट में आप जो बेस्ट पीपल है वह स्पोर्स मिनिस्टी वाली ही है उनको कुछन कुछ है कि ऐसा क्यू और होता कभी कभी के हर एक बार मैं ही नहीं हर एक बार ऐसा कुछ हो जाता है कि किसी ना किसी को आवर्ड नहीं मिलता है और आवर्ड देने के बाद या तो वो नियूज में आते हैं या आवर्ड मिलने से पहले वो नियूज में आते हैं मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं भी इस प्ला से कहेगा I will try my best to win the tournaments, लेकिन यह जिस्ट ऐसी बात अगा जब obviously as a player when you are focused और ऐसा जब तुमारे दिमाग में आती है ऐसी बाते, when you get to know from someone, it's a little disturbing. हबरों के साथ बने रहे राद दिन